अगर दोस्तों आप भी credit card लेने के लिए सोच रहे हैं तो दोस्तों ये वीडियो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि दोस्तों इस वीडियो में जो है credit card के बारे में सारा कुछ डाउट आपको क्लियर करने वाला हूँ कि credit card क्या होता है, इसको कैसे यूज करते हैं, किन किन लोगों को credit card मिलता है, इसको अप्लाई कैसे किया जाता है और credit card के क्या फ़ायदे होते हैं, इसका क्या नुकसान होता है, आपको credit card लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए और इसका बिल जो भी होता है कैसे पेमेंट किया जाता है, सारा कुछ डिटेल में आपको इस बारे में आपको पॉइंट बाय पॉइंट आपको बताने वाला हूँ। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहना है। साथ ही साथ दोस्तों अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को नीचे सब्सक्राइब करके बेल आइकन घंटा प्रेस कर लेना है ताकि आपको आगे भी इस प्रकार के डेली आपको वीडियो मिलते रहेगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले तो आपको credit card लेने से पहले आपको इन इन बातों को ध्यान रखना है, ठीक है। तो सबसे पहला पॉइंट है credit card क्या होता है। दोस्तों credit card एक डेबिट कार्ड के जैसा ही कार्ड रहता है। जैसे कि ये कार्ड जो है डेबिट कार्ड है, ये कार्ड जो है आपके बैंक के द्वारा लिंक रहता है, ठीक है। यानी आपके बैंक में जितना भी पैसा रहेगा आप उस कार्ड के थ्रू, आप इस कार्ड के थ्रू उतना ही पैसा आप निकाल सकते हैं। लेकिन credit card जो है ये कुछ इसमें अलग रहता है। जैसे कि ये कार्ड जब आप credit card अप्लाई करते हैं तो उसमें यहाँ पे आपको बैंक की तरफ से एक लिमिट सेट किया जाता है, जिसमें कि आपके केस में हो सकता है कि चालीस हज़ार, पचास हज़ार जो भी लिमिट आपके कार्ड पे सेट होगा, ठीक है। जैसे कि ये मेरा कार्ड है, इस कार्ड का लिमिट अभी तीस हज़ार है। तो ये जो मेरा कार्ड है फ्लिपकार्ट एक्सिस बैंक का, इस कार्ड का लिमिट अभी तीस हज़ार है। मैं यहाँ पे एक महीने में जो है तीस हज़ार का यहाँ पे कोई भी सामान यहाँ पे खरीद सकता हूँ इस कार्ड के थ्रू, ठीक है। और इसका जो भी यहाँ पे लिमिट रहता है, इस कार्ड से अब मैं जो भी खर्च करता हूँ उसका जो भी बिल रहता है वो मुझे यहाँ पे चालीस या एक महीने के लास्ट दिन में आपको पेमेंट करना होता है। लेकिन डेबिट कार्ड में होता है कि आपके बैंक अकाउंट में जितना भी पैसा है आप उतना ही यहाँ पे खर्च कर सकते हैं। लेकिन credit card में जो है आपका यहाँ पे लिमिट जो भी रहता है वो लिमिट में खर्च कर सकते हैं। अब दूसरा पॉइंट ये है कि इसको अप्लाई कैसे किया जाता है। तो अप्लाई करने के लिए तो सबसे पहले तो आप यहाँ पे ऑफलाइन भी अप्लाई कर सकते हैं, यानी आपको जिस भी बैंक का credit card लेना है आप उस बैंक पे जा कर के, यानी आप एक्सिस बैंक का लेना चाहते हैं तो आपको एक्सिस बैंक में जा कर के आप वहाँ से credit card अप्लाई कर सकते हैं। और दूसरा यहाँ पे ऑनलाइन तरीका भी है, अगर आप जो भी बैंक का credit card लेना चाहते हैं, जैसे कि आप एच डी एफ सी का लेना चाहते हैं तो आप एच डी एफ सी के वेबसाइट पर जा कर के आप वहाँ से आप credit card अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप एक्सिस का लेना चाहते हैं तो आप एक्सिस बैंक की वेबसाइट पे जाकर के आप एक्सिस बैंक का credit card अप्लाई कर सकते हैं। अब तीसरा पॉइंट आता है कि credit card किन किन लोगों को मिलता है और कैसे मिलता है। तो दोस्तों तीसरा पॉइंट ये है, credit card उन लोगों को मिलता है जिसके पास अच्छा कुछ जॉब हो, अच्छा सैलरी हो उनका और सिबिल अच्छा हो, ठीक है। अगर दोस्तों आपके पास अच्छा जॉब है, अच्छा सैलरी है और अच्छा सिबिल स्कोर है तो आपका यहाँ पे कोई भी बैंक है आपको credit card दे देगा। जैसे कि अगर आपका बैंक यहाँ पे credit card दे देता है, अप्रूवल दे देता है, तो उसके बावजूद आपको यहाँ पे तीस दिन या तो पंद्रह दिन के अंदर आपका यहाँ पे credit card बाय पोस्ट आपके एड्रेस पे सेंड कर दिया जाता है, ठीक है। और ये मिलता है कैसे वो तो मैंने आपको पहले ही बताया था। आपको credit card जो भी बैंक का लेना चाहते हैं आप चाहे तो ऑफलाइन भी ले सकते हैं या तो ऑनलाइन भी ले सकते हैं। बस ऑफलाइन में आपको यहाँ पे बैंक जा करके अप्लाई करना होगा और ऑनलाइन credit card अप्लाई करने के लिए आपको यहाँ पे वेबसाइट पे जाके ऑनलाइन करना होगा। अब चौथा पॉइंट आता है इसको यूज कैसे करते हैं। जैसे कि दोस्तों अगर आप ये credit card है, ठीक है, ये credit card है, इसको यूज़ कैसे करते हैं? क्रेडिट कार्ड यूज़ करने के लिए आपको यहाँ पे बहुत सारा ऑप्शन मिल जाता है, ठीक है। जैसे कि आप यहाँ पे आप बाइक में या तो आपके पास गाड़ी वगैरह है तो इसमें आप फ्यूल भरवा सकते हैं, कोई आप ऑनलाइन ट्रांजैक्शन कर सकते हैं, एटीएम से कैश निकाल सकते हैं। लेकिन आपको एटीएम से कैश निकालने के बावजूद ही उसी दिन सबको पेनल्टी लगना चालू हो जाता है, लेकिन आपको जो है क्रेडिट कार्ड से पैसे नहीं निकालना है। और आप ऑनलाइन ट्रांजैक्शन कर सकते हैं, जैसे कि ऑनलाइन ट्रांजैक्शन में कुछ और फ्लिपकार्ट, अमेजन, या तो होटल बुक कर रहे हैं, या तो ट्रेन बुक कर रहे हैं, टिकट बुक कर रहे हैं, आप ये सब चीज़ में आप यहाँ पे इसको यूज़ कर सकते हैं। लेकिन आपको एटीएम से अगर आप ट्रांजैक्शन करते हैं, पैसे निकालते हैं, तो आपको उसी दिन से आपको यहाँ पे जो है पेनल्टी इसका लगना चालू हो जाता है जब तक कि आप इसका पेमेंट नहीं कर देते हैं। अब पांचवा पॉइंट है कि इसका फ़ायदा क्या है और इसका नुकसान क्या है। तो दोस्तों फ़ायदा इसका ये है कि अगर आपके पास क्रेडिट कार्ड है तो आपके पास अगर पैसे नहीं है और आप यहाँ पे फ्रेंड से भी नहीं मांग सकते हैं, तो दोस्तों उस समय आपका यहाँ पे क्रेडिट कार्ड बहुत ही फ़ायदा देता है। जैसे कि आप यहाँ पे कुछ सामान खरीद रहे हैं, आपके पास पैसे नहीं है, तो आप क्रेडिट कार्ड से उस सामान को खरीद सकते हैं। हाँ, भले ही आपको उसका पैसा जो है तीस दिन के बाद देना पड़े, ठीक है, तो वो सामान आप खरीद सकते हैं। बाइक वगैरह में तेल नहीं तो आप पेट्रोल पंप पे जाकर तेल भी भरवा सकते हैं। और यहाँ पे आपको क्रेडिट कार्ड यूज़ करने में आपको यहाँ पे काफ़ी सारा रिवॉर्ड पॉइंट भी मिल जाता है। साथ ही साथ इसमें यहाँ पे कुछ ऑफर वगैरह भी चलते रहता है, जैसे कि आप यहाँ पे फ्लिपकार्ट पे कोई मोबाइल फ़ोन ले रहे हैं, उसमें यहाँ पे ऑफर चल रहा है कि फ्लिपकार्ट एक्सिस बैंक में आपको पाँच परसेंट का डिस्काउंट दे रहा है। तो आप जब वहाँ पे क्रेडिट कार्ड को आप अप्लाई करते हैं यानी सामान लेने के लिए, तो उसमें आपको पाँच परसेंट का यहाँ पे डिस्काउंट भी मिल जाता है, ठीक है। तो ये सब यहाँ पे आपको काफ़ी ज़्यादा फायदा देता है। और यहाँ पे साथ ही साथ आपको कैश विड्रॉवल का भी ऑप्शन मिल जाता है। अगर आप एटीएम से पैसे निकालना चाहते हैं तो वो भी निकाल सकते हैं, लेकिन उसके बावजूद ही, निकालने के बावजूद भी आपको यहाँ पे पेनल्टी लगना चालू हो जाएगा। तो ये बात आपको ध्यान रखना है। आप ऑनलाइन में इसको ट्रांजेक्शन कर सकते हैं, लेकिन आप एटीएम से पैसा नहीं निकालें तो आपके लिए बहुत ही अच्छा रहेगा, ठीक है। और दोस्तों इसका नुकसान क्या है वो मैं आपको बता देता हूँ। तो सबसे पहला नुकसान ये है कि अगर आप क्रेडिट कार्ड से कोई भी यहाँ पे पैसे को खर्च किए यानी लिमिट को आप खर्च किए हैं और उसका जो भी पेमेंट होता है, पेमेंट का जो भी डेट रहता है, यानी आप एग्जाम्पल में बता रहा हूँ, अगर आपने यहाँ पे दस हज़ार क्रेडिट कार्ड से यूज किए हैं और इसका पेमेंट डेट है दो तारीख, अगर आप यहाँ पे इसका जो भी खर्च किए हैं यानी दस हज़ार जो खर्च किए हैं वो दो तारीख तक अगर आप पेमेंट नहीं करते तो तीन तारीख से आपको यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा इसमें पेनल्टी देना पड़ सकता है। यानी ये था इसका सबसे बड़ा नुकसान। अगर आप उसको टाइम टू टाइम पेमेंट नहीं करते हैं तो इसका यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा पेनल्टी आपको देना पड़ सकता है। दूसरा जो नुकसान है इसका, अगर आप ये कार्ड जो है क्रेडिट कार्ड ये कहीं लॉस्ट हो जाता है और आपका कार्ड जो वाईफाई कार्ड है तो आपको जो है बिना ओटीपी का आप इस कार्ड को यहाँ पे कोई भी यहाँ पे जो है बंदा इसको यहाँ पे स्पेंड कर सकता है। यानी आप कोई भी यहाँ पे जहाँ भी, भी कार्ड एक्सेप्टेबल होगा वहाँ से, जैसे कि आप फ्यूल भरवाते होंगे वहाँ से आप वाईफाई कार्ड का एक्सेप्टेबल होगा, कार्ड को सिर्फ मशीन में सटा करके इसका जो भी बिल रहता है यानी जो भी पेमेंट होगा उसका उस कार्ड से कट हो जाएगा। आपको यहाँ पे कुछ भी आपको यहाँ पे पता भी नहीं चलेगा, ना ही इसमें ओटीपी आएगा, सिर्फ आपको पैसा कटने के बाद आपके मोबाइल पे मैसेज आएगा।
और दूसरा ये है कि इसको आप इंटरनेशनल ट्रांजैक्शन अगर करते हैं तो इसमें ऑटो पे भी आपको डालने की ज़रूरत नहीं पड़ती, यानी जो कार्ड का जो नंबर है और पीछे जो भी इसका सी नंबर होता है सिर्फ उसी को डाल करके यहाँ पे ट्रांजैक्शन कर सकता है वो, ठीक है। और यहाँ पे ऑटोपे भी नहीं जाता। हाँ, ऑटोपे आता है जब आप इसको नेशनल में यूज करते हैं, इंटरनेशनल में कोई भी ऑटोपे वगैरह नहीं आता है, ठीक है। और आपका कार्ड वाईफाई है तो आपको यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम हो सकता है आपका कार्ड लॉस्ट होने पर, क्योंकि वो कार्ड जो है वाईफाई कार्ड सिर्फ मशीन पे सटाने के बावजूद ही आपका इस पर पैसा कट हो जाएगा। तो आपको कार्ड जब से ही लॉस्ट हो जाता है, जैसे ही लॉस्ट हो जाएगा आपका कार्ड, तो उसको तुरंत ही आपको यहाँ पे ब्लॉक कर देना चाहिए, ठीक है। और तीसरा सबसे बड़ा नुकसान ये है कि अगर इसका जो भी पेमेंट होता है टाइम टू टाइम पेमेंट नहीं करते तो इसमें आपका यहाँ पे सिबिल पे भी इम्पैक्ट पड़ता है, यानी आपका सिबिल भी इसमें डाउन हो जाता है अगर आप टाइम टू टाइम पेमेंट नहीं करते हैं। और यानी चौथा जो इसका नुकसान होगा कि इसके फजूल खर्चा भी बहुत होता है, यानी आपके पास क्रेडिट कार्ड है और आप चाहते हैं कि ये सामान मुझे अभी नहीं लेना है और आपको जो है वो सामान पसंद आ जाता है तो आपको बिना पैसे देखे आपको यहाँ पे क्रेडिट कार्ड से आप उसका सामान ले लेते हैं, क्योंकि आपको पैसा तो अभी देना नहीं है, वो तो आपको यहाँ पे अगले महीने में देना है। तो इस वजह से इससे काफ़ी ज़्यादा फिजूल भी खर्च हो जाता है, ठीक है, यानी फालतू खर्चा भी होता है। तो ये था यहाँ पे क्रेडिट कार्ड के नुकसान। और छठा पॉइंट है कि इसका बिल हम कैसे पेमेंट करें, यानी दोस्तों जब भी आप क्रेडिट कार्ड से कोई भी खर्च करते हैं, ठीक है, यानी आपका जो भी क्रेडिट रहता है, लिमिट रहता है, उस लिमिट में कोई भी आप कुछ भी रुपया आप खर्च करते हैं तो उसका वो पेमेंट होता है। आप चाहे तो आप बैंक जा करके ऑफलाइन सब यहाँ पे पेमेंट कर सकते हैं, या तो ऑनलाइन से आपको यहाँ पे पेटीएम पे भी सुविधा मिल जाता है, ऑनलाइन ट्रांजेक्शन जैसे कि आप पेटीएम से कर रहे हैं तो वहाँ से आपको क्रेडिट कार्ड का नंबर वगैरह डालकर वहाँ से भी पेमेंट कर सकते हैं। और तीसरा जो इसका यहाँ पे पेमेंट करने का सुविधा है वो आप नेट बैंकिंग के थ्रू भी कर सकते हैं। अगर आपके पास एक्सिस बैंक का कार्ड है तो जो है आप एक्सिस बैंक का मोबाइल ऐप जो है आप यहाँ पे जो है डाउनलोड करके आप उसमें लॉगिन वगैरह करके आप क्रेडिट कार्ड का बिल पेमेंट कर सकते हैं, वहाँ से भी कर सकते हैं, ठीक है। तो पेमेंट करने के लिए आपको यहाँ पे तीन सुविधा मिल जाता है, जैसे कि आप ऑफलाइन ट्रांजैक्शन कर सकते हैं, ठीक है, बैंक जा करके आप इसका बिल पेमेंट कर सकते हैं, और इसका जो है पेटीएम, फ़ोनपे जो भी आप यहाँ पे यूपीआई से भी इसका पेमेंट कर सकते हैं, और तीसरा आप नेट बैंकिंग या मोबाइल ऐप के थ्रू भी पेमेंट कर सकते हैं। और सातवां पॉइंट आता है कि आपको क्रेडिट कार्ड लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। तो दोस्तों अगर आपके पास अच्छा कुछ जॉब है, अच्छा सैलरी आता है तो आपको क्रेडिट कार्ड ले लेना चाहिए, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे जो है इमरजेंसी में आपको यहाँ पे बहुत ही काम आने वाला है, ठीक है। और दोस्तों अगर आपके पास अच्छा इनकम नहीं है और यहाँ पे बैंक आपको फिर भी क्रेडिट कार्ड दे रहा है, अगर आप क्रेडिट कार्ड ले लेते हैं तो इसमें आप और भी यहाँ पे गड्ढे में गिरते जाएंगे, क्योंकि दोस्तों जब भी आप उससे खर्च करते हैं वो आप टाइम टू टाइम पेमेंट नहीं करेंगे तो इससे आपका यहाँ पे पेनल्टी भी आपको यहाँ पे लगेगा, ठीक है, आपको पैसा तो देना ही पड़ेगा और आपका यहाँ पे साथ ही साथ आपका सिबिल भी डाउन होते जाएगा। तो आपको ये बात आपको ध्यान रखना, अगर आपके पास अच्छा कुछ इनकम है, अच्छा कुछ सेविंग है, अच्छा जॉब है तो आप यहाँ पे जो है क्रेडिट कार्ड ले सकते हैं। और दोस्तों इसका लास्ट पॉइंट है कि क्रेडिट कार्ड का लिमिट कैसे बढ़ता है, यानी आप मान लीजिए कि मेरे कार्ड का लिमिट है तीस हज़ार रुपये, ठीक है, और यहाँ पे इसका लिमिट अब कैसे बढ़ेगा। तो दोस्तों अगर आप जब भी क्रेडिट कार्ड का लिमिट बढ़ाना चाहते हैं तो इसके लिए आपको यहाँ पे जो भी इसका लिमिट रहता है उससे आप अगर खर्च करते हैं, यानी तीस हज़ार का इसमें लिमिट है, मैं यहाँ पे बीस हज़ार रुपये खर्च कर लेता हूँ, उसका टाइम टू टाइम मैं पेमेंट करते जाता हूँ, ठीक है।
तो बैंक यहाँ पे ऑटोमेटिक इसका यहाँ पे लिमिट बढ़ा दिया जा, बढ़ा देता है, ठीक है। यानी उसको लगता है कि ये जो क्रेडिट कार्ड लिया है इसको यहाँ पे और लिमिट देना चाहिए क्योंकि ये टाइम टू टाइम पेमेंट कर रहा है, तो इस वजह से आपका यहाँ पे क्रेडिट कार्ड का यहाँ पे लिमिट भी बढ़ जाता है। तो दोस्तों ये होता है क्रेडिट कार्ड, इसका क्या नुकसान होता है, क्या फ़ायदे होता है, इसको कैसे लेना है, किन किन लोगों को मिलता है, इसका बिल पेमेंट कैसे करना है, तो सारा कुछ डिटेल हम आपको इस वीडियो में आपको बता दिया हूँ। आपको कुछ भी आपको यहाँ पे डाउट है तो मुझे इंस्टा पे फॉलो करके वहाँ से पूछ सकते हैं, ठीक है। और दोस्तों आपको वीडियो जरा से भी हेल्पफुल लगता है वीडियो को प्लीज़ लाइक कर देना है, और दोस्तों साथ ही साथ आपको दूसरे फ्रेंड को भी शेयर करना जो भी क्रेडिट कार्ड लेना चाहते हैं, ठीक है। तो दोस्तों मिलते हैं हम अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।